गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम लोग हिंदी वन में पर्यायवाची शब्द और एक शब्द के बारे में जानेंगे। बेटा, आप लोग इसको पहले भी पढ़ चुके हो। आज मैं इसका एक बार फिर से रिवीजन आप लोग को करवा देती हूँ। आप लोग का पर्यायवाची शब्द जो है वन से लेकर ट्वेंटी तक आने वाला है। तो चलिए देखते हैं। फ़र्स्ट में क्या है? कमल। कमल को हम लोग क्या बोलते हैं? जलज, पंकज। नेक्स्ट है पानी। पानी को जल, नीर। आपको कोई भी दो पर्यायवाची शब्द राइट करना है। नेक्स्ट नंबर है पृथ्वी। पृथ्वी को भू धरा। आगे देखते हैं बेटा, सुंदर। सुंदर को भव्य, मनोहर। नेक्स्ट है कुशल। कुशल का हो जाएगा दक्ष, निपुण, देव। देव का सूर, देवता। नेक्स्ट नंबर है घोड़ा। घोड़ा को बोलते हैं अश्व, तुरंग। सोना, कंचन, कनक। विचित्र। विचित्र को हम लोग क्या बोल सकते हैं? निराला और अनोखा। निराला या अनोखा का अर्थ भी विचित्र होगा। समुद्र, सिंधु, जलधि, उल्लास, प्रसन्नता, खुशी, पुत्री, बेटी, कन्या, आकाश। आकाश को नभ, अंबर, गगन भी बोल सकते हैं। आपको कोई दो पर्यायवाची शब्द याद रखना है। युद्ध युद्ध का हो जाएगा रन, लड़ाई, हवा, समीर, अनिल, ईश्वर, प्रभु, भगवान। नेक्स्ट है रोशनी। रोशनी का क्या हो जाएगा? प्रकाश, उजाला। मंद मंद का अर्थ होता है धीमा या धीरे। गर्व, अभिमान, अहंकार। और लास्ट में है बेटा सरल। सरल का होगा साधारण और सहज। आगे है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, जो कि आप लोग को फाइव से लेकर ट्वेंटी फाइव तक आने वाला है। तो चलिए उसको देखते हैं।
नाटक खेले जाने वाला मंच, नाटक खेले जाने वाले मंच, जिस मंच पे नाटक खेलते हैं उसको बोलते हैं रंग मंच। नेक्स्ट है बेटा गांव में रहने वाला, जो लोग गांव में रहते हैं उसको एक शब्द में क्या बोलेंगे? ग्रामीण। जिसका मूल्य न आंका जा सके, अमूल्य। आप लोग यहाँ पे बहुत गड़बड़ करते हैं। आप लोग को थर्ड पीरियोडिक में आया था जिसकी कीमत बहुत अधिक हो, तो उसमें क्या होता? बहुमूल्य। लेकिन बहुत बच्चे उसमें भी अमूल्य ही राइट किए हो। अमूल्य का मतलब होता है जिसका कि मूल्य ना आंका जा सके, जिसका कोई मोल न लगाया जा सके। नेक्स्ट है जहाँ कल पुर्जे बनते हैं उसको बोलते हैं कारखाना। जो शिक्षा देते हैं शिक्षक। दो मंजिल वाला, जो दो मंजिल वाला होता है उसको एक शब्द में हम लोग दो मंजिला बोलते हैं, ठीक है। जो दूसरे देश का हो, दूसरे देश के लोग को क्या बोलेंगे? विदेशी। नेक्स्ट है जो सेवा करता है, सेवा करने वाले लोग क्या कहलाते हैं? सेवक। आगे देखते हैं बोलने वाला, बोलने वाला वक्ता, जो परिश्रम करता हो, परिश्रम करने वाले को बोलते हैं बेटा परिश्रमी। नेक्स्ट है जहां आसानी से जा सके, सुगम। जिस जगह पे हम लोग आसानी से जा सकते हैं उसको हम लोग सुगम बोलेंगे। अगर अगर यहाँ पर होता जहाँ आसानी से न जा सके तो क्या हो जाता? दुर्गम। आगे देखिए शहर में रहने वाला क्या कहलाएगा? शहरी। जो आज के जमाने का हो, आधुनिक। जिसके हृदय में दया हो, दयालु। जिसकी कीमत बहुत अधिक हो, बहुमूल्य। आप लोग याद रखिएगा, जिसकी कोई कीमत न लगाया जा सके या जिसका मूल्य ना आंका जा सके वो होगा अमूल्य, और जिसकी कीमत बहुत अधिक हो, बहुत कीमती हो, उसको हम लोग बहुमूल्य बोलते हैं। नेक्स्ट है कविताएं लिखने वाला पुरुष, उसको कवि। अगर यहाँ पे होता कविताएं लिखने वाली स्त्री तो ये हो जाता कवित्री। आगे देखिए प्रतिदिन होने वाला, जो काम रोज दिन होता है उसको बोलते हैं दैनिक। सप्ताह में एक बार होने वाला क्या कहलाएगा? साप्ताहिक। महीने में एक बार होने वाला मासिक, और वर्ष में एक बार होने वाला वार्षिक।
और लास्ट में है जो कुछ जानने की इच्छा रखता हो, उसको क्या बोलते हैं? जिज्ञासु। तो एक सब बेटा फाइव से लेकर ट्वेंटी फाइव तक आने वाला है। आप इसमें से सारे एक शब्द याद कीजिएगा। और रिटर्न वर्क में मैं यहाँ पर जो दे रही हूँ, वो आपको अपनी कॉपी में, हिंदी की कॉपी में इसको राइट करना है। मैं आपको बताती हूँ। फर्स्ट में है पर्यायवाची शब्द कमल। आप कोई भी दो पर्यायवाची शब्द यहाँ पे राइट करेंगे, पंकज, नीरज, जलज। नेक्स्ट है पृथ्वी, भू, धरा, वसुधा। कुशल का हो जाएगा चतुर, निपुण। घोड़ा का तुरंग, अश्व। विचित्र का अनोखा, अजीब। उल्लास, खुशी, हर्ष। आकाश का क्या हो जाएगा? नभ, गगन। नेक्स्ट है हवा। हवा को क्या बोलेंगे? समीर, पवन। आगे देखिए नाइन नंबर में है मंद। मंद का होता है धीमा या धीरे। गर्व का अभिमान, घमंड। सरल का क्या हो जाएगा? साधारण या सहज। तो ये थे पर्यायवाची शब्द। इसको आप लोग हिंदी वन की कॉपी में राइट करोगे। और आगे है एक शब्द, नाटक खेले जाने वाला मंच। जिस मंच पे नाटक खेला जाता है उसको क्या बोलते हैं? रंगमंच। क्या बोलते हैं बेटा? रंगमंच। नेक्स्ट है जहाँ कल पुर्जे बनते हैं, क्या कहलाएंगे? कारखाना। जो शिक्षा देते हैं शिक्षक। जो दूसरे देश का हो विदेशी। बोलने वाला वक्ता। जिसके हृदय में दया हो क्या कहलाएगा? दयालु। प्रतिदिन होने वाला, जो काम रोज दिन होता है उसको बोलते हैं दैनिक। जो कुछ जानने की इच्छा रखता हो उसको बोलेंगे जिज्ञासु। जो आज के जमाने का हो आधुनिक। और लास्ट में है बेटा जो सेवा करता हो उसको बोलते हैं सेवा। तो ये आपकी हिंदी वन की कॉपी में रिटर्न वर्क होनी चाहिए। आप लोग इसको लिखेंगे और अच्छे से याद करेंगे। Thank you.